Hello friends, welcome to another video of stock market. आज हम डिस्कस करने वाले एनटीपीसी के बारे में। सबसे पहले जान लेते हैं एनटीपीसी के बारे में कुछ बेसिक चीज़ें। 1975 में एनटीपीसी इनकॉर्पोरेट हुआ था। इसका मेजर जो प्रोमोटर्स होल्डिंग है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पास है। नाउ मई 2010 को ये एक महारत्ना कंपनी बन चुका था एंड जनवरी 2020 को there are 10 Maharatna CPSEs in India and NTPC is rank 2। अगर एनटीपीसी के बारे में और देखें सो इनका जो टोटल इंस्टॉल कैपेसिटी है वहाँ से ये 65,810 मेगावाट पावर जनरेट करते हैं, जहाँ पे 24 coal base, 7 gas base, 1 hydro, 1 wind, 13 solar and 1 small hydro plant शामिल है। एंड जॉइंट वेंचर के अंदर इनके पास 9 coal based, 4 gas based and 13 renewable energy projects भी शामिल है। So almost every kind of power generation में एनटीपीसी का नाम आता है, जो इस कंपनी को बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव बनाता है। इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में टाटा पावर्स के साथ अगर कोई कंपनी कंपटीशन दे सकता है वो एनटीपीसी है। नाउ जान लेते हैं एनटीपीसी के बारे में कुछ और चीज़ें। अगर हम एनटीपीसी के मार्केट कैप देखें वो है one lakh ten thousand one hundred and six crore. Current price 140, 52 weeks high 121, 52 weeks low 78.1, यानी ये ऑलमोस्ट अपने 52 वीक्स हाई के करीब ट्रेड कर रहा है। नॉर्मली स्टॉक का पी 6.9 है, यानी बिलो 10। अगर स्टॉक का आर ओ सी देखे 8.78% और आर ओ ई 13%, जो कि डिसेंट है, बहुत अच्छा तो हम नहीं कहेंगे, लेकिन ये एक फ्यूचर ओरिएंटेड स्टॉक है। अगर आप पावर सेक्टर में बुलिश हो सो ये वन ऑफ द बहुत अच्छा स्टॉक है जिसका मार्केट कैपिटलाइजेशन भी तगड़ा है एंड ये almost every kind of power generation में शामिल है, जिसमें इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का भी फ़ायदा होगा एंड इन फ्यूचर जब रिन्यूएबल एनर्जी बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस करेगी तो उसमें भी इसका बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। ना अगर पीयर्स के साथ इसका कंपेयर करें तो हम जानते हैं इसका जो मेन पीयर्स है वो पावर ग्रिड है एंड प्राइवेट में टाटा पावर, अदानी पावर, ये सारे कंपनीज है। So comparing to all other company including NHPC, NTPC का पी सबसे ज़्यादा अट्रैक्टिव है एंड मार्केट कैपिटलाइजेशन वाइज भी ये कंपनी हम छोटे कंपनी नहीं कह सकते। नाउ सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर रिसेंटली है अपने क्वार्टरली रिजल्ट को डिक्लेयर किया एंड रिजल्ट बहुत ही शानदार है। अगर हम सेल्स को देखें so year on year sales बढ़ा है ऑलमोस्ट 10%, हालांकि ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन गिरा है, इनका एक्सपेंसेस बढ़ने के कारण ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन जो है वो घटा है। नाउ अगर इसको और एलेबोरेट करें सो नेट प्रॉफिट जो 4,542,000 इन्होंने शो किया है, हालांकि डिफरेंट वेबसाइट में डिफरेंट काइंड्स ऑफ प्रॉफिट दिखा रहा है। सो, अगर लास्ट क्वार्टर से कंपेयर करें सो 3,766 करोड़ के 4,542 करोड़ प्रॉफिट बढ़ गया है। एंड अगर लास्ट ईयर मार्च क्वार्टर के साथ कंपेयर करें तो उसमें भी हम बहुत अच्छा जंप देख सकते हैं, 1,535 करोड़ से 4,542 crore. So in this kind of condition भी एनटीपीसी ने अच्छा प्रॉफिट शो किया है। लेकिन अगर हम इस चीज़ को ईयर ऑन ईयर कंपेयर करें तो ईयर ऑन ईयर भी सेल्स बढ़ा है।
जैसा हम देख सकते हैं ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी ईयर ऑन ईयर कंपेयर करें तो इन दैट केस भी बढ़ा है। लेकिन अगर हम नेट प्रॉफिट को देखें तो 11,600 से बढ़ के 14,635 करोड़ ये बढ़ चुका है। यानी प्रॉफिट के मामले में भी कंपनी ने अच्छा खासा प्रॉफिट शो किया। एंड सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी बढ़ा है। अगर कंपाउंडिंग ग्रोथ को देखें so in that case figures are not attractive, क्योंकि अगर हम कंपनी का सेल्स ग्रोथ देखें फाइव इयर्स में नाइन परसेंट, थ्री इयर्स में eight percent, compounding profit growth five years में एट परसेंट, थ्री इयर्स में फिफ्टीन परसेंट, स्टॉक का सी प्राइस ग्रोथ देखें तो फाइव इयर्स में negative two percent, three years में negative four percent, but one year में twenty two percent. And return on equity देखें तो consistently twelve to thirteen percent का रिटर्न ऑन इक्विटी स्टॉक ने लास्ट दस साल में मेंटेन किया है। लेकिन एज I said अगर आप फ्यूचर के ऊपर आपका आउटलुक है so this stock will be the multibagger stock, ऐसा हम कह सकते हैं। Price and P ratio wise ये सबसे ज़्यादा अट्रैक्टिव है इन पावर सेक्टर। एंड अगर किसी कंपनी का रिजल्ट बहुत अच्छा हो सो इन दैट केस उसको रिवॉर्ड तो मिलेगा ही मिलेगा। नाउ अगर इस कंपनी का हम प्रोमोटर्स होल्डिंग देखें सो प्रोमोटर्स होल्डिंग में सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर यही है कि प्रोमोटर्स के पास 51.10% का स्टेक है, यानी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पास इसका 51.10% स्टेक है। F I I D I I बहुत तगड़ा स्टेक है। डी I I का 33.93 एंड एफ I I का 11.94 and public holding 2.89। As I said किसी भी कंपनी में पब्लिक होल्डिंग अगर कम हो इसका यही मतलब होता है कि अगर इसमें लोअर सर्किट लगना शुरू हो गया तो रिटेल इन्वेस्टर इसमें फंस जाएगा। हालांकि एनटीपीसी एक ऐसा स्टॉक है जहाँ पर रिटेल इन्वेस्टर का उतना ज़्यादा फोकस तो नहीं होता, D I I F I I का ही ज़्यादा फोकस है। एंड डी I I अगर किसी स्टॉक में ज़्यादा बुलिश है उसको भी हम पॉजिटिव लेते हैं, क्योंकि डी I I के अंदर domestic mutual fund and insurance companies आते हैं। सो ये था एनटीपीसी के बारे में एक शॉर्ट एनालिसिस जहाँ पे एनटीपीसी ने अपने रिजल्ट को भी डिक्लेयर किया है। अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव अच्छा लगे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलेगा। एंड अगर आप एनटीपीसी में इन्वेस्ट करना चाहते हो so this price is attractive, लेकिन एनटीपीसी में अगर इन्वेस्ट करना है आपको तो आपको बहुत ज़्यादा पेशेंस होल्ड करना पड़ेगा, क्योंकि ये स्टॉक उतना ज़्यादा वोलेटाइल नहीं है, ये उतना जल्दी बढ़ता भी या फिर गिरता भी नहीं है। एंड आपका होराइजन मिनिमम पाँच साल का होना चाहिए। See you in the next video guys, till then good bye.